हे गाइस, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब अच्छे होंगे, मौज मारे हो, घर पे फिट होंगे। तो गाइस आज नेचुरलिटी के साथ शुरू कर शुरुआत करते हैं अपनी छत के साथ। गाइस यूवी उस दिन छोटी होली से पहले दिन जो लास्ट इसका डे था उस दिन खेल के आया था होली, वो फिर चला गया था अपनी बुआ जी के यहाँ पे कोतली देने के लिए। तो ये आप देख सकते हैं कितना उसने सारे जो कपड़े हैं रंग दिए थे गाइस। तो छोटी होली की ये बात है, यानी कि होली का दहन वाली। मैं पीस रही हूँ अभी दाल गाइस, मूंग की दाल के दही भले मैं बनाने वाली हूँ गाइस। और तो कुछ मैंने पीस ली है और कुछ बाकी है। पापा एक किलो दाल लाए थे तो उसमें से हमने लगभग हाफ ही यूज़ की थी गाइस भिगो के। और ये मिक्सी के जार में गाइस पिस रही है, क्योंकि मैंने आपको वादा किया था दिखाने के लिए, तो इसीलिए मैंने छोटी छोटी सी वीडियो बनाई रखी हुई थी। लेकिन एज you know Holi पे हो जाता है बहुत सारा काम, तो इसलिए वीडियो नहीं डल पाई गाइस उस टाइम। तो लेकिन बना के रखी हुई थी, तो मैंने कहा चलो दिखा देती हूँ गाइस आपको भी। तो यहाँ बस पीस रही है दाल, क्योंकि एक्चुअली होली वाले दिन, दुल्हनी वाले दिन हो जाता है इतना सारा काम। हालांकि उस दिन भी मैंने टिक्की बनाई थी, क्योंकि टिक्की की भी चाट बनाई थी। एंड मैंने उस दिन उड़द की दाल की जो दही बड़े भले होते हैं वो भी बनाए थे। और ये मूंग की दाल के मैंने पहले दिन बना लिए थे गाइज़। पकौड़ी उतार ली थी और जितनी चाहिए होती है वो भिगो के रख लेते हैं गाइज़, और फिर उसी हिसाब से यूज़ कर लेते हैं, क्योंकि नमक के पानी में भिगोने होते हैं दही भल्ले की जो पकौड़ी होती है मूंग की दाल की, और फिर उसको उबाल निकाल के निचोड़ के यूज़ किया जाता है। तो उस दिन छोटी होली के दिन ये बच्चों को मैंने हार पहनाए थे, इनके मामा के यहाँ से आए हुए थे गाइज़। तो इन्होंने इनका छोटा सा फ़ोटो सेशन हुआ है अभी, और तो बड़े मुश्किल से बच्चों का थोड़ी सी देर के लिए ये शगुन सा किया जाता है, और बच्चों ने एंजॉय किया गाइज़ ये पहन के। तो इसकी अम्मा को बहुत रहता है कि न्यू कपड़े पहनाओ, थोड़े से अच्छे वाले कपड़े पहनाओ, तो जैसे वो कहते हैं मैं ऐसे ही कर देती हूँ गाइज़। <laughs> और ये पूरी एक्टिंग करके दिखा रहा है अभी राज तोमर। और यहाँ मैंने हार बनाए थे और ये फाइनली <laughs> ये निकाल के रख गए हैं गाइज़। फ़ोटो सेशन करवाते ही चले गए अंदर, क्योंकि इसकी बुआ जी ने बहुत सारे पैकेट्स दिए थे खाने के लिए, और हम दिए भी लगा के आए थे मैं और इसके पापा प्रशांत जी। और तो इसलिए उस दौरान इन बच्चों ने फुल एंजॉय किया, सारे चिप्स आ, सारे फिनिश कर दिए गाइस। तो मैंने इसके पापा को मना कर दिया, मैंने कहा और मत लाना, क्योंकि इन्होंने <laughs> काफ़ी क्वांटिटी में खा लिए हैं। तो यहाँ गाइस कपड़े भी धुल गए हैं वहाँ से आने के बाद और नाश्ता करने के बाद फिर मैंने ये काम शुरू किया है, क्योंकि आज पढ़ाई का कोई शेड्यूल नहीं था, तो इसीलिए मैंने कहा आज मैं इस दिन को यूज़ कर लेती हूँ, क्योंकि कल भी बहुत सारा काम हो जाएगा। तो ये, ये मैंने फेंटना शुरू कर दिया है, मैंने हाथ से नहीं किया है इस बार गाइज़, मैंने इस बड़े से चम्मच के साथ ही किया है। तो एक ही साइड में एक ही रोटेशन में इसको घुमाना होता है गाइज़ इसकी जो दाल को तो बड़ी सी थाली में, परात में, क्योंकि मेरी मम्मी ऐसे ही किया करती थी तो इसलिए वही मुझे याद है तो इसलिए मैं भी ऐसे ही निकाल लेती हूँ गाइस बड़ी सी थाली में और परात में आई मीन टू से और इसको एक ही डायरेक्शन में रोटेट करना होता है गाइस इस तरह से कहते हैं फेंटना। तो इसको फिर क्या होता है कि एक उधर मम्मी भी कुछ ना कुछ कराती रहती है मेरे साथ, बहुत हेल्प हो जाती है गाइज़ तो ये उसको फिर करके ना उसको एक कटोरी में एक टुपका टपका के देखते हैं। जब वो टपका तैरता, तैरने लगता है ना मूंग की दाल का, तब इसका मतलब कि वो काफ़ी फेंट गया। उसके अंदर थोड़ा सा बेकिंग पाउडर डाल के फिर पकौड़ी उतार लेते हैं गाइस ये इस तरह से आप देख सकते हैं। तो वो काफ़ी फ्लफ़ी पकौड़ी दिख भी रही है, बनी थी मेरी और ये कुछ उतर गई है और कुछ रह रही है और कुछ घोल रह रहा है, कुछ कढ़ाई में है, आप देख सकते हैं। <laughs> तो गाइज़ ये तो मैंने लगभग सारा काम इसका मूंग की दाल की पकौड़ी, फिर मम्मी को, मम्मी का मन था कि उड़द की दाल का, क्योंकि मेरी रुचि दीदी बनाती है ना बहुत अच्छी चाट तो उन्होंने उनकी खाई हुई थी तो वो वो सारा हलवाई वाला सारी चीज़ें, पापड़ी वगैरह बहुत चीज़ें डालती है गाइज़ तो उन्होंने उड़द की दाल की भी मैंने बनाई उनसे पूछ के, हालाँकि मूंग की दाल की ही क्या होती है कि हेल्दी होती है, नुकसान नहीं देती किसी को तो और टेस्टी भी होती है तो मुझे लगता है यही काफ़ी होती है वैसे तो। पर उड़द की दाल की बनाई थी, वो भी सबको बहुत टेस्टी लगी, जिस जिसने खाई सबने ये बोला कि हलवाई से भी टेस्टी बनाई हुई है आपने, क्योंकि हलवाई भी कई बार क्या करते हैं, वो हरी सी चटनी डाल देते हैं और कई बार तीखापन उसमें मीठा और चटनी अच्छी सी नहीं बनाते। तो उनसे भी अच्छी जो अच्छे वाले हलवाई बनाते हैं, इस तरह की आपने बनाई है। <laughs> तो जो बता रहे थे वही वो मैंने, मैं वही बोल रही हूँ। तो ये आप देख सकते हैं कि पकौड़ी कितनी अच्छी फ्लफ़ी फ्लफ़ी बन रही है। तो डालते ही एकदम से थोड़े से टाइम बाद ही अपने आप ही फ्लफ़ी हो जाती है और थोड़ा सा एक जब उससे <clears throat> पोनी से इसको हिलाया जाता है तो ये अपने आप ही बहुत ही अच्छी गोल मटोल सी हो जाती है गाइज़। तो फिर इसको पानी में भिगो के रख देते हैं और फिर निकाल के सर्व कर लेते हैं गाइस। तो चाट मसाला और जीरा पाउडर मैंने पिसे हुए जीरा पाउडर ये डाल के और नमक मिर्च वगैरह डाल के सबको सर्व किया था गाइस। तो आप देख सकते हैं मैंने आपको वादा किया था और इसीलिए मैंने ये वीडियो लेके आई हूँ। तो इस बार अगर आपने नहीं बनाई थी अभी तक ये चाट नहीं बनाई थी तो आप अब बना सकते हैं गाइस। जब भी चाहे जब बना लो, इसमें कोई दिक्कत नहीं होती है गाइस। तो इमली की चटनी, इमली बहुत सारी एक पाव आई थिंक एक पाव इमली। लगभग एक से एक पाव से ज़्यादा लाए थे एक्चुअली प्रशांत जी, और पापा भी एक पाव लाए थे। तो हमने गोलगप्पे बनाए थे, गोलगप्पे का पानी बन गया था और चटनी बन गई थी। तो वो भी घर पे ही बहुत अच्छी, उसमें क्या होता है कि चटनी का प्लम निकालो और उसको गर्म पानी में भिगो के रखो, फिर उसका प्लम निकाल के छान के और कढ़ाई में चढ़ा के एक चम्मच क्या बोलते हैं, तेल में, एक चम्मच तेल में या रिफाइंड में आप मेथी दाना और ये सब डाल के और उसमें प्लम डाल लो गाइस, जो पतला आपने निकाला है। और उसमें फिर आप गुड़ और अपने स्वाद के अनुसार नमक और बार बार टेस्ट करके उसमें आप अगर नमक कम लगे, खट्टा मीठा, क्योंकि आप टेस्ट तो जानते ही है खटाई का, कुछ लोग सूट बोलते हैं, कुछ लोग जाने क्या बोलते होंगे, तो हम लोग तो हमारे यहाँ पे तो सूट भी बोलते हैं कुछ लोग, और चटनी बोलते हैं हम लोग, और ये सब चीज़ें बोलते हैं गाइस। तो ये आप देख सकते हैं कितने अच्छे फ्लफ़ी मेरे फ्लफ हो गए हैं ये दही बड़े की पकौड़ियाँ। और यहाँ बहुत देर तक खड़े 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 पैर दुखने लग जाते हैं गाइस। और मामा भी कुछ काम कर रही है, क्योंकि ये हालांकि बीच में हमने काम निकाल के ही किया है, फिर उसके बाद ही दूसरा काम किया है गाइस। तो होली का दिन था और यहाँ मैंने चटनी जैसे कि मैंने आपको बताया था वैसे ही मैंने कर लिया प्लम निकाल के गाइस। और एक चम्मच तेल में तो इस तरह से उसका कई बार निकाल के गाइस पानी फिर दोबारा से उसमें भिगो देते हैं और फिर दोबारा से उसको उसका प्लम निकाल लेते हैं। तो इसी तरह से करके मैंने तीन चार बार इसका प्लम निकाल के इसकी चटनी बना में इसको यूज़ कर लिया कढ़ाई में। और उसके बाद फिर गुड़ चाहे तो गुड़, शक्कर चाहे तो शक्कर, चीनी चाहे तो चीनी, काला नमक, वाइट नमक, जीरा पाउडर एंड एंड बस यही। इसमें मैंने एक्चुअली ड्राई फ्रूट्स भी आप डाल सकते हैं। इसमें मैंने डाली थी खरबूजे की गिरी और किशमिश, बड़ी अच्छी लगती है गाइस। और छुआरे के पीसीस भी आप कट करके डाल सकते हैं। बाकी और चीज़ें मैंने नहीं डाली थी इस बार, पर डाल सकते हैं आप गाइस। रखी थी पर मैंने नहीं डाली थी गाइस। ये क्या है कि इसमें मैंने खरबूजे की गिरी और किशमिश लेके आए थे ये मार्केट से। तो एक्चुअली ये नीचे थे तो मैं इनसे पूछना ही भूल गई थी कि बाकी चीज़ें भी डालनी है कि नहीं। तो मम्मी ने बोला जो ये बोलेगा वही डाल दे, तू फालतू की चीज़ें के चक्कर में मत पड़े। मैंने कहा ठीक है भाई। तो ये आप देख सकते हैं गाइस, चटनी का काम चालू है और पकौड़ी मेरी बन गई है, यहाँ चटनी भी बन गई है। तो ये थोड़ी सी टाइट लग रही है। फिर मैंने मैंने इसका गोलगप्पे का पानी भी बना लिया है, देख सकते हो आप गाइस। बूंदी हमारे घर पे पहले से रखी थी। और यहाँ मम्मी ने चने की दाल भिगवाई है और थोड़ी सी उड़द की दाल जो मैं कल बनाने वाली हूँ। चने की दाल इसलिए क्योंकि मैं टिक्की में मिला मिलाऊंगी ताकि वो फ्लफ़ी बन जाए। तो गाइस फाइनली मेरी चाट हो गई है तैयार बन के, और आप भी आ सकते हैं खाने के लिए। मुंह में पानी आ गया है I know, पर आप बना सकते हैं गाइस recipe मुझसे पूछ लेना अगर आपको कहीं दिक्कत लगे तो।
गाइस उम्मीद है आपको ये आज की वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो अगर पसंद आ गई है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए अगर आपने चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो। तो मिलते हैं अच्छी सी वीडियो लेकर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, have a good day, good bye.
Bye bye. Bye bye.